हेलो, आपका स्वागत है Naveen gk gs YouTube channel पे। तो आज हम देखने वाले हैं ITI संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2012 में जो प्रश्न पूछे गए थे, तो ये 50% सामान्य ज्ञान के देखेंगे इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं बिना समय व्यर्थ किए हुए। आप सभी देखिए और बहुत ही मज़ेदार प्रश्न है, आप सभी फुल वॉच कीजिएगा जिससे कि आप लोग को पता चल सके किस तरह के जो है प्रश्न आए थे 2012 में। तो चलिए सामान्य ज्ञान के देख लेते हैं। प्रथम प्रश्न देख लेते हैं कौन सा पूछा गया था। तो कौन सा पक्षी जो है बृहत्तम है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, शुतुरमुर्ग जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पूछा गया था कौन लोकसभा के अध्यक्ष के अतिरिक्त एक प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, नीलम संजीवा रेड्डी। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बेरलॉग पुस्तक किस से जो है दिया जाता है? तो किसे दिया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, कृषि वैज्ञानिक को दिया जाता है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर पूछा गया था किसे मरने उपरांत जो है भारत रत्न दिया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो चार का जो है राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, राजीव गांधी को दिया गया था। उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। फाइव नंबर, परमाणु क्रमांक की परिकल्पना किसने दी? तो परमाणु जो है क्रमांक की परिकल्पना किसने दी है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, ठीक है, बोहर राइट आंसर हो जाएगा। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सिक्स नंबर में पूछा गया था गाजर किसका अच्छा स्रोत है? तो गाजर जो आप लोग खाते हैं तो ये जो है किसका अच्छा स्रोत है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो विटामिन ए का जो है स्रोत है। विटामिन ए की कमी से जो है आँख की रोशनी जो है घटती है। अगर विटामिन ए आपके शरीर में पूर्ण रहेगा तो आँख की रोशनी सही रहेगा, ठीक है। ए की कमी से जो है रतौंधी होता है और कई तरह के बीमारियां होते हैं। ओके, तो चलिए सेवन नंबर प्रश्न देख लेते हैं। राष्ट्रीय मंडल खेल 2010 के अधिकारी गीत की रचना किसने की? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सेवन का राइट आंसर ए हो जाएगा, रहमान ने की थी। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं।
यहाँ पर पूछा गया है लैंप वाली महिला किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, नाइटेंगल को कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। आदर्श गृह समिति जो एक घोटाले के लिए प्रसिद्ध है, यह स्थित है। तो ये जो है कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो नाइन का जो है राइट आंसर ए हो जाएगा, मुंबई। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पर पूछा गया था भारत की जनसंख्या लगभग है, तो उस टाइम पूछा गया था जो कितना था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, ठीक है, 1210 मिलियन। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। इलेवन नंबर में पूछा गया है भारत की वर्तमान साक्षरता दर लगभग है, तो 2012 के अनुसार उस टाइम पूछा गया था, तो उस टाइम क्या था? तो इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा इलेवन का डी, ठीक है, सेवेंटी फोर प्रतिशत। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं आईसीसी विश्व कप 2011 के फाइनल में भारत ने किसे हराया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो श्रीलंका को जो है हराया था, तो राइट आंसर हो जाएगा उसका नेक्स्ट। तो चलिए यहाँ पर पूछा गया था अन्ना हजारे का एक मध्य नाम है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मध्य नाम, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, ठीक है, किशन राइट आंसर हो जाएगा। तो आईटीआई से रिलेटेड आप लोग और भी वीडियो देखना चाहते होंगे तो हमारे चैनल पे अपलोड है, उसे जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा। सभी वीडियो आपको मिल जाएगा काउंसलिंग से रिलेटेड, रिजल्ट से रिलेटेड, 2022 में जो भी हुआ है काउंसलिंग उसका भी, और 2023 में जो हुआ है उससे रिलेटेड आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। अगर चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल के संपर्क में रहिएगा, जिससे कि कोई भी अपडेट आएगा तो आप लोग को सूचित करते रहेंगे, क्योंकि बाद में आइएगा तो पता नहीं चलेगा जो क्या हो रहा है, चेंजेस क्या नहीं हो रहा है, इसलिए पहले से ही संपर्क में रहिएगा, ठीक है। और जो भी आपको डाउट लगे, कोई पर्सन हो मन में, तो आप लोग जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। आईटीआई से रिलेटेड अगर कोई जानकारी चाहिए तो, क्योंकि आप लोग को सब कुछ जानकारी हम देते चल रहे हैं। आगे चल के अगर आप आते हैं तो फिर से पूछते हैं जो सर इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा कि सब्जेक्टिव आएगा, ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन होगा, तो सभी जानकारी हम जो है देते चल रहे हैं। आप लोग जो रेगुलर व्यूअर्स होंगे, जो छात्र रेगुलर वीडियो देखते होंगे, उनको तो संपूर्ण जानकारी मिलता रहेगा, लेकिन जो है आप लोग पहले बाद में आते हैं तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। आप सभी जब भी हमारे चैनल पे आते हैं तो चैनल के संपर्क में रहिएगा, जिससे कि कोई भी अपडेट आएगा तो हम पल पल की अपडेट जो है आप लोगों को देते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पर्सन शुरू करते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न जो है पूछा गया था, क्या पूछा गया था, तो चलिए देख लीजिए यहाँ पर। विकीलीक्स के प्रधान संपादक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका चौदह का ए, ठीक है, असांजे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, भारत के पूर्व विधि मंत्री हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, शांति भूषण। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। मोदी के बाद आईपीएल के अध्यक्ष बने, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो सोलह का जो है राइट आंसर ए हो जाएगा, अमीन। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। देश में विशालतम इमारत है, तो देश में जो है विशालतम इमारत कहाँ है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दुबई में जो है देश का विशालतम इमारत है। उसके बाद चलिए अट्ठारह नंबर प्रश्न देख लेते हैं। सबसे कम क्षेत्रफल वाला देश है, तो सबसे कम क्षेत्रफल वाला देश कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, वेटिकन जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए यहाँ पर पूछा गया है एड्स में ए इसके लिए आता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो उन्नीस का जो है राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, एक वार्ड के लिए आता है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी नंबर प्रश्न। भारत भारतीय को जीवन काल उपाधि हेतु विशेष ऑस्कर दिया गया, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ट्वेंटी का राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, सत्यजीत रे को। उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, इक्कीस नंबर प्रश्न, the discovery of India किसने लिखा लिखी थी, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ट्वेंटी वन का बी, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने लिखा है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पर पूछा गया था सत्यजीत रे के द्वारा निर्मित एकमात्र हिंदी चलचित्रण किस पर आधारित था, तो ये जो है किस पर आधारित था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, शतरंज के खिलाड़ी पर। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न। अच्छा लग रहा होगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि हमारा भी मनोबल बढ़ता रहे, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, तेईस नंबर प्रश्न, मालगुडी डेज के लेखक थे, तो इसका क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो तेईस का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा D, R K Narayan right answer हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, निर्देशांक ज्यामिति की खोज किसने की, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो डी हो जाएगा, यूक्लिड ने की थी। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं पच्चीस नंबर क्वेश्चन, सर्व शिक्षा अभियान कब प्रारंभ हुआ था? तो सर्व शिक्षा अभियान कब जो है प्रारंभ हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, 2000 में जो है शुरू किया गया था। उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पर पूछा गया है भारत में सबसे प्रथम पर प्रस्थापित होने वाला बैंक है, तो कौन है बैंक, फर्स्ट बैंक? तो चलिए 26 का क्या राइट आंसर हो जाएगा? तो B, State Bank of India right answer हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पर पूछा गया था भारतीय सेना का आदर्श वाक्य क्या है? तो हमारे जो है भारतीय सेना का जो है आदर्श वाक्य क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, serve with pride right answer हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी एट नंबर प्रश्न, अंडमान निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के कार्य क्षेत्र में है? तो अंडमान निकोबार जो है किस उच्च न्यायालय के, के कार्य क्षेत्र में है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ट्वेंटी एट का सी हो जाएगा, कोलकाता के क्षेत्र में है। ओके, उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर प्रश्न, चौंसठ वर्ष की आयु में सबसे कम उम्र वाला भारतीय राष्ट्रपति कौन बना? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा संजीव रेड्डी, राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए यहाँ पर तीस नंबर प्रश्न देख लेते हैं, भारत का राष्ट्रपति बनने हेतु न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो आप लोग जो है फिजिक्स का बुक पढ़े होंगे तो आसानी से बता सॉरी फिजिक्स का पॉलिटिकल का बुक पढ़े होंगे तो आसानी से बता सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो तीस का जो है राइट आंसर बी हो जाएगा, पैंतीस वर्ष। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं इकतीस नंबर प्रश्न, राज्यसभा का जो है अध्यक्ष होता है, तो राज्यसभा का कौन अध्यक्ष होते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपराष्ट्रपति। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पर पूछा गया था भारतीय संविधान के अनुसार संविधान अपनी जो है शक्तियां डैश से लेता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, प्रजा से लेते हैं। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, इंदिरा गांधी द्वारा आपातकाल कब घोषित किया गया? तो इंदिरा गांधी द्वारा जो है आपातकाल कब घोषित किया गया था? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, ठीक है, 1975 में जो है किया गया था आपातकालीन घोषित। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं।
भारत का प्रथम उपराष्ट्रपति कौन था? यहाँ पर पूछा गया भारत का प्रथम उपराष्ट्रपति कौन था? तो चलिए आप लोग नहीं जानते होंगे तो आज देख लीजिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, राधा कृष्णन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। भारत में प्रथम एफ आई कार दौड़ कहाँ पर हुई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो थर्टी फाइव का राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, नोएडा में हुआ था। ठीक है, उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फेरारी कारों पर कौन सा चिन्ह होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ए राइट आंसर हो जाएगा, घोड़ा का चित्र जो है होता है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, पंद्रहवीं लोकसभा के कुल सीटों की संख्या है। तो पंद्रहवीं जो है लोकसभा में कुल सीटों की संख्या क्या है? तो इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा पाँच सौ तैंतालीस। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, क्योटो प्रोटोकॉल किसे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, जलवायु से संबंधित है। ओके, तो चलिए थर्टी नाइन नंबर प्रश्न देख लेते हैं। पृथ्वी दिवस जो है किस दिन मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस जो है किस दिन मनाया जाता है? तो उनचालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। और बिहार दिवस कब मनाया जाता है? तो आप सभी को पता भी होगा। ठीक है, बाईस अप्रैल यहाँ पर दिया गया है, तो अप्रैल में बिहार दिवस नहीं मनाया जाता है। आप लोग जानते होंगे कब मनाया जाता है। आप लोग कमेंट कीजिएगा जो बिहार दिवस कब मनाया जाता है। ठीक है, आप लोग के लिए छोड़ते हैं अपना बिहार का क्वेश्चन। ओके, और आपको जो है एक पूरे साल का जो है दे देंगे, जिससे कि आपको पता रहे जो कौन सा दिवस कब मनाया जाता है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न शुरू करते हैं। चालीस नंबर प्रश्न पूछा गया है, गुजरात में गिर वन किसे किसके लिए जो है संरक्षित क्षेत्र है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो चालीस का बी जो है राइट आंसर हो जाएगा, सिंह के लिए। ओके, उसके बाद चलिए चालीस इकतालीस नंबर प्रश्न, कौन जनजाति झारखंड की है? तो कौन सा जनजाति जो है झारखंड की है, ये जो है कंपटीशन में भी पूछा गया है, एसएससी में भी कई बार देखने को प्रश्न मिला है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंडा का। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
हमिंग बर्ड की धरती है किस स्थान को कहते हैं हमिंग बर्ड की धरती? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, त्रिनिदाद। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। कॉफ़ी का बड़ा उत्पादन है, तो कॉफ़ी का जो सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है, ब्राज़ील में जो है सबसे अधिक कॉफ़ी उपज होता है। उसके बाद चलिए यहाँ पर नेक्स्ट देख लेते हैं। ओस्लो किसकी राजधानी है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, ठीक है, नॉर्वे का राजधानी है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। सूर्य में प्रमुख तत्व है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, हाइड्रोजन। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट प्रश्न पूछ पूछा गया था, देख लेते हैं। चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का वन बट्टा एक्स है, तब एक्स का मान होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फोर्टी सिक्स का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, ठीक है, ए राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद पूछा गया था वायुमंडल में ऑक्सीजन की प्रतिशत लगभग है, तो कितना प्रतिशत है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फोर्टी सेवन का राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, ठीक है, twenty point nine nine percent. उसके बाद चलिए बृहत्तम सागर है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, ठीक है, पैसिफिक राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, यहाँ पर पूछा गया था कौन देश द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी को साथ था, यानी कि जर्मनी के जो है साथ था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फोर्टी नाइन का जो है राइट आंसर जो है आपका हो जाएगा सी, जापान जो है जर्मनी के साथ था द्वितीय विश्व युद्ध में। ओके, उसके बाद चलिए आज के सामान्य ज्ञान के लास्ट प्रश्न देख लेते हैं। बी आर आई सी देशों में सम्मिलित है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फिफ्टी का जो है राइट आंसर डी हो जाएगा, ब्राज़ील राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप पर छोड़ते हैं, लाइक करेंगे या नहीं करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे या नहीं करेंगे, आप लोग कमेंट करेंगे या नहीं करेंगे, ये आप पर डिपेंड करता है। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।